Alright, very good morning to all of you. Auto sales master Ritesh Rangare this side. Okay, अब मैंने देखा है कि अक्सर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पूछते हैं कि एटमी में अगर आपको बड़ा पैसा जनरेट करना है तो वो बड़े पैसे जनरेट करने का समय कितना होता है, वो कब जो है आपको दिखना शुरू होता है, या आप बोल सकते हैं कि उसके लिए कितना समय जो है वो वेट करना होगा, राइट। तो दो चीज़ें बेसिकली इस पॉइंट पे आती है। नंबर वन, आपको बड़ा पैसा एक बार जनरेट करना है। नंबर टू, आपको बड़ा पैसा लगातार जनरेट करना है, ठीक है। जो भी दूसरी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनीज हैं जिनमें आपको इंस्टेंट चेक दिखाई देते हैं, लेट्स से कोई गया और जाने के इंस्टेंट बाद में एक ही महीने में जो है वो चेक आ गया और बड़ा चेक आ गया, ठीक है। अगर आप उनके कंसिस्टेंसी देखोगे तो वो चेक आपको एक महीना, दो महीना, तीन महीना के बाद में जो है वो रेगुलर कई महीनों तक या कई सालों तक दिखाई नहीं देंगे, ठीक है। एटमी में काम कैसे होता है? एटमी में अगर आपको लगातार इनकम जनरेट करनी है तो ये बहुत कॉमन सेंस वाली बात है कि हमें उसके लिए एक ह्यूज नेटवर्क सबसे पहले क्रिएट करना होगा। एक बड़ा कंज्यूमर बेस और पार्टनर बेस जो है इसका कॉम्बिनेशन हमारे पास में होना चाहिए, राइट। अब कंज्यूमर बेस और पार्टनर बेस एक दिन में तो नहीं आएगा, एक दिन में किसके पास में आ सकता है जिसकी कोई सेटिंग वगैरह हो, राइट। कुछ ना कुछ जो है वो कंपनी ने कुछ ऑफर कर दिया हो और आपको पता है कि एटमी में सारी चीजें आपको स्क्रैच से डेवलप करनी पड़ती है, यहाँ पे कोई सेट वर्किंग जो है वो काम नहीं आती है। जब आप लगातार काम करना स्टार्ट करोगे तो मैंने जो अपना पर्सनल बड़ा पैसा बनाना स्टार्ट किया है वो मैंने बनाना स्टार्ट किया जब मैंने फर्स्ट टाइम एसएसएम हिट किया, ठीक है। और सेकेंड टाइम जब उसी एसएसएम को रिक्वालिफिकेशन में लेके आना स्टार्ट किया, ठीक है। तो जब आप एसएसएम हिट कर रहे हो और उसके बाद में उसको रिक्वालिफिकेशन पे लेके आ रहे हो एक साइकिल में, मतलब से महीने में अगर आपने दो साइकिल है, महीने में एक बार भी हिट कर दिया है तो आप कुछ नहीं तो 25 से तीस हजार, पैंतीस हजार रुपए के आसपास जो है वो जनरेट करना स्टार्ट करोगे। मेरे ख्याल से ये इनकम एक डिसेंट इनकम है जिससे हम लोग इसको पार्ट टाइम भी बड़ा इनकम समझ सकते हैं, ठीक है। सेकंड इनकम सोर्स के तौर पे भी बड़ा इनकम समझ सकते हैं। और आप ये बोल सकते हैं कि अगर आप कोई व्यक्ति पंद्रह बीस हजार के जॉब में हो और उसको स्विच करना है तो ये जो समय है ये सही समय है आपके स्विच करने का कि आप स्विच करके एटमी में जो है वो फुल टाइम काम करना स्टार्ट करते हो। इसके बाद में अगला जो पड़ाव आता है वो पड़ाव आता है कि आपने दोनों साइकिल में एसएसएम हिट किया है। तो दोनों साइकिल में आप एसएसएम हिट करोगे तो मिनिमम आप पचास से साठ हजार रुपए महीने का इनकम जो है वो बनाना स्टार्ट करोगे। ये बहुत अच्छा इनकम है जिस इनकम में बहुत अच्छे लोग जो है एक अच्छा लाइफस्टाइल भी जो है वो लीड करते हैं, राइट। तीसरा बड़ा इनकम जब आप हिट करना स्टार्ट करोगे वो साइकिल होगा, पहला साइकिल आपका एसएसएम गया है और दूसरा साइकिल आपका एसएम गया है, या पहला साइकिल एसएम गया है दूसरा साइकिल एसएसएम गया है, मतलब एक साइकिल एसएसएम का और एक साइकिल एसएम का।
तो जब ये दोनों मेंटेन करोगे आप और जब आपका रिक्वालिफिकेशन लगातार होना स्टार्ट होगा तो मिनिमम कुछ नहीं तो नब्बे हज़ार से एक लाख रुपए महीने का इनकम जो है वो लगातार आप जनरेट करना स्टार्ट करोगे। इस, इसके बाद जो अगला पड़ाव आता है वो पड़ाव आता है दोनों साइकिल में एसएम हिट होने का। और दोनों साइकिल में जब आपका एसएम हिट होता है तो आप मिनिमम एक से सवा लाख या डेढ़ लाख रुपए महीने के आसपास का जो है वो इनकम जनरेट करना स्टार्ट कर देते हो राइट अब इतना इनकम जनरेट करने के लिए आपको कितनी मेहनत करनी पड़ेगी, कितना समय वेट करना पड़ेगा, ये हर एक व्यक्ति की इंडिविजुअल क्वालिटी है, ठीक है? कुछ लोग जिन्होंने एक ह्यूज नेटवर्क क्रिएट किया है, जो हमारी जो टॉप अपलाइंस है, आपने देखा होगा कि उन्होंने जो है वो बहुत एग्रेसिव रिक्रूटमेंट की है, दिन की बीस बीस आईडी तीस आईडी पचास आईडी इस तरीके से जो है उन्होंने प्लेसमेंट किए हैं। वो सिस्टमेटिकली बैठते थे कि कौन सा काम का लीडर है, उसको किस पोजीशन पे जो है उनको सेट करना है, इतना उन्होंने समय दिया है, ठीक है। अब जब उन्होंने ये समय दिया है तो उनको वो इनकम जो है वो लगातार हो रहा है। अब हम लोग एक पॉसिबिलिटी मान लेते हैं कि कोई व्यक्ति खींच तान के एक बार एसएम हिट कर लिया, ठीक है। तो एसएम एक बार अगर आपको हिट करना है, बहुत सारे आपके पास में परमुटेशन कॉम्बिनेशन है, ठीक है। आप ये काम कर सकते हो, टीम को अलाइन किया है आपने एक गोल के प्रति और आपने बोला है कि हम सब लोग मिलकर उस गोल को चेज करेंगे, वन टाइम हिट हो गया, वेरी गुड, ठीक है। वो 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 जो है वो वो ऑर्गेनिक वे में भी जा सकता है और आप उसको एक प्लान्ड वे में भी कर सकते हो, उसको नॉन ऑर्गेनिक नहीं बोलेंगे, उसको प्लान्ड वे में करेंगे। लेकिन क्या उसी स्ट्रैटेजी को दोबारा इंप्लीमेंट करके उसी चीज को रिक्वालिफिकेशन पे लाया जा सकता है? ये सबसे बड़ा पॉइंट है, राइट, जो कि जनरली होता नहीं है। उसके लिए आपको समझ में आएगा कि आपके पास में एक कंज्यूमर बेस का होना बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड है जो ऑटो परचेजिंग जो है वो करे। और उसका सबसे पहला जो स्टेप है वो स्टेप है कि आपका एक ऑटो कंज्यूमर होना जरूरी है, आपके पास में छोटा सा एक पार्टनर बेस होना जरूरी है और पार्टनर बेस के साथ में बाकी का कंज्यूमर बेस जो है वो होना जरूरी है जो उनको लगातार प्रोडक्ट की सप्लाई कर रहा हो, राइट। इन चीजों का जब बैलेंस होगा, इस चीज को बैलेंस होने में किसी को एक से डेढ़ साल, किसी को डेढ़ से दो साल, किसी को दो से तीन साल लग जाता है, ठीक है। मेरी अगर आप बात करेंगे तो आप मान लीजिए कि मुझे डेढ़ से दो साल के आसपास जो है वो समय लगा और लगभग आप जब तीन साल निकाल देंगे तो आ, थोड़ा सा समय इस तरीके से बन जाता है कि हर साइकिल में आप जो है एसएम हिट कर देंगे। अब आप इसको बहुत आ, पहले करने की कोशिश करेंगे तो आपको सीधी सी बात समझनी पड़ेगी कि जो एफर्ट बाकी सभी लोगों ने अटेम्प्ट किए हैं तीन साल के अंदर में, वो तीन साल को मिनिमाइज करके आपको एफर्ट बढ़ाने पड़ेंगे, मतलब आपको अपनी कोशिशें बढ़ानी पड़ेंगी, उनकी डबल कोशिश करनी पड़ेगी, तब आप उसके आधे टाइमलाइन पे इस चीज को कवर कर दोगे, राइट। ये एक सिंपल सा टेक्निक है, ये सिंपल सा तरीका है। बहुत सारे लोग लगातार जो है इसी सवाल को बार बार मुझसे पूछते रहते थे मैसेज पे, कॉल पे, तो मुझे लगा ये वीडियो बना के जो है उन लोगों के साथ में चीजें शेयर करनी चाहिए। सो, एक समय के बाद में जब एटमी में पैसा बनना स्टार्ट होता है तो वो पैसा बहुत तेजी से कंपाउंड होने लगता है। तो कंपाउंड तभी होगा जब आपके पास में एक स्ट्रक्चर होगा। स्ट्रक्चर का मतलब एक टीम होगी, टीम का मतलब एक नेटवर्क होगा, ठीक है। और ये कैसा होता है, आपके पास में एक टीम साइज है, एक टीम साइज है जो कुछ कंज्यूमर को प्रोडक्ट सप्लाई कर रही है, प्लस कुछ कंज्यूमर हैं जो रिपर्चेज कर रहे हैं और जब उनका टेस्टिमोनी रिक्रिएट हो रहा है, जब उसका टेस्टिमोनी बन रहा है तो वो क्या कर रहे हैं, रिकमेंड करना स्टार्ट कर रहे हैं। तो रिपर्चेजिंग प्लस रिकमेंडेशन का जो है वो बिजनेस वो कंपाउंड होता है, ठीक है। उसके लिए आपके पास में कुछ लोग होने चाहिए जो रिपर्चेजिंग या रिकमेंडेशन को बढ़ावा दे रहे हो, ठीक है। और उसके लिए आपको डिसेंट टाइम चाहिए ही चाहिए। आप एक दिन में एक सिंपल से एग्जांपल से समझिए कि सचिन तेंदुलकर ने जो रिकॉर्ड ब्रेक किए हैं रन्स के, वो एक मैच में नहीं हुए हैं, वो सारे पूरे मैचेस का कॉम्बिनेशन अगर आप निकालोगे तब जाके वो टोटल निकलता है। या फिर आप विराट कोहली को आ, के मैचेस की बात करोगे तो विराट कोहली के मैचेस से या उसके परफॉर्मेंस से भी समझ सकते हो कि उन्होंने कंटिन्यूअसली वो जो है रन्स को कंपाउंड कर करके उस स्टेज पे पहुंचे हैं कि पहले उन्होंने 50 मारा, फिर 100 मारा, फिर कुछ हजार रनों तक पहुंचे हैं, फिर कुछ हजार के मल्टीपल रनों तक पहुंचे हुए हैं। तो वो कभी भी एक दिन का, एक महीने का या एक साल का काम नहीं होता है, उसमें डिसेंट टाइम लाइन लगता ही लगता है। तो फोकस आपका सिर्फ ये होना चाहिए कि भाई मेरा विजन ये है, मेरे को इतने टाइम में जो है इतना इनकम जनरेट करना है। अब एक चीज जो है मार्केट में बहुत चलती है कि लोग रैंक चेज करने के पीछे जो है वो ज्यादा फोकस करते हैं। मेरा आपसे एक सिंगल सिंपल सा क्वेश्चन है कि लेट से आपको एक बहुत अच्छी रैंक जो है वो ऑफर कर दी जाए और आप उसके अकॉर्डिंग इनकम नहीं बना रहे हैं, आप उसके तीन गुना नीचे इनकम बना रहे हैं, तो क्या वो रैंक जो है वो आपको, आप, आप उस रैंक को जो है वो जस्टिफाई कर पाएंगे क्या? कभी नहीं, राइट। आपने उसको सिंगल टाइम जो है वो अचीव कर लिया होगा, लेकिन उसको दोबारा से रिक्वालिफिकेशन में लाने के लिए आपको कंसिस्टेंसी और डिसिप्लिन की जरूरत पड़ेगी। तो सेम चीज यहां पे भी है कि अगर आपका फोकस जो है वो फोकस आपका क्या होना चाहिए यहाँ पे, कंटिन्यूअसली रिक्वालिफिकेशन निकालना आपका प्लस आपकी टीम का। और वो जब हैबिट में क्रिएट हो जाएगा, जब टीम को लगातार पैसा देखना स्टार्ट होगा, तो वो पैसा बार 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 पूरी टीम को मोटिवेट करेगा और इस तरीके से हम लोग एक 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 स्टेप जो है वो ऊपर जाते रहेंगे। तो लगी होगी इस वीडियो को अपनी पूरी टीम के साथ जरूर शेयर कीजिए, right. Thank you so much all.